दोस्तों, GS Fast NEWS channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी अभी बड़ी खबर निकल के आ रही है कि गहलोत सरकार की तरफ से कि राजस्थान में फिर से कोरोना वायरस के चलते हुए लगातार केस बढ़ने के मामले सामने आ रहे हैं, जिससे पूरे राजस्थान में ही lockdown लगाने का निर्णय लिया जा रहा है। आज की बैठक में बता देते हैं कि आपातकालीन बैठक में अशोक गहलोत ने बताया है कि राजस्थान में कोरोना वायरस की दूसरी लहर लौटने से संक्रमण का खतरा बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है और कोरोना संकट के मामले बढ़ते ही जा रहे हैं प्रदेश में, जिससे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने महा-, महाबीमारी कोरोना वायरस की नई गाइडलाइन और सख्ती से पालन करने के लिए निर्देश दे दिए गए हैं और बता दिया गया है कि इन कमेंट जोन में बहुत ही सख्ती से बरतें और जल्दी ही कुछ कड़े कदम उठाए जाएंगे। बता देते हैं कि पिछले साल सबसे पहले राजस्थान में ही संपूर्ण lockdown लगाया गया था और गहलोत सरकार ने 22 मार्च दो हज़ार इकतीस से 2031 मार्च तक लगाया गया था, जिससे इसके मद्देनज़र रखते हुए गहलोत सरकार ने फिर निर्णय ले लिया है कि गहलोत सरकार ने इन छह राज्यों में से आने वाले व्यक्तियों को नेगेटिव रिपोर्ट दिखानी होगी, जिससे ये छह राज्य हैं जैसे दोस्तों हरियाणा, गुजरात, दिल्ली, केरल, महाराष्ट्र आदि राज्यों से आने वाले यात्री को बहत्तर घंटे पहले ही R T P C R negative report देनी होगी, जिससे गृह मंत्रालय संबंध पूर्व आदेश जारी कर दिए गए हैं दोस्तों। और बता देते हैं यात्री की जांच के लिए चेक पोस्ट बनाई जाएगी और कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए राज्य सरकार ने बता दिया है कि नेगेटिव रिपोर्ट ही से ही राज्य में आने की अनुमति दी। आज की बात करें तो दोस्तों छह के करीब कोरोना पॉजिटिव केस आए हैं, जिससे स्वास्थ्य विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया गया है कि फिर राजस्थान में lockdown लगने या नाइट कर्फ्यू लगने जैसा कोई निर्णय लिया जाएगा। लेकिन जिस तरह प्रदेश में कोरोना वायरस के केस की बढ़ोतरी हो रही, जिसी तरह पूरी राजस्थान में ही lockdown लगाने के लिए निर्णय लिया जाएगा। अगर बता देते हैं कि 17 मार्च को प्रदेश में 300 से ज़्यादा कोरोना पॉजिटिव आए थे। स्वास्थ्य अधिकारियों ने बहुत ही अलर्ट जारी कर रखा है कि कोविड नाइन्टीन के बढ़ते मामले को ध्यान रखते हुए राजस्थान में गत वर्ष दो हज़ार बाईस, बाईस मार्च दो हज़ार इक्कीस से 31 मई तक lockdown लगाने का निर्णय लिया जाएगा। ऐसा करने पर राजस्थान में पहला राज्य बन चुका है कि राजस्थान में कोरोना की संख्या, कोविड नाइन्टीन की संख्या अब तक उन्नीस हज़ार तक पहुंच चुकी है। गहलोत सरकार ने इस फैसले के तहत सब्जी, दूध और जैसी रोजमर्रा जरूरतों को सामान और दुकान, मेडिकल स्टोर खोलने की अनुमति दे दी गई है। आवश्यकता सेवा को छोड़कर स्कूल, कॉलेज और ये सब सेवाएं बंद रहेंगी और लॉक 31 मई तक lockdown लगा चुके।